है जाही हिन साथियों स्वागत से आपका आपके अपने परिवाद डीजे सर क्लास से यहां पर बात करते हैं हम पुल्टता नियामन कि विल्टता नियामन जो होता है उसे चरे करें कि तो श्वल्टेज कि ए पुल्टेज रेगुलेशन voltage regulation voltage regulation वड़ते हैं voltage regulation अब देखो voltage regulation basically होता क्या है voltage regulation दोश्च क्यों है कहां आप voltage regulation पढ़ते हो यह आपको पता होना जाएँ आप देखना हम voltage regulation वो क्या बोलते हैं change in voltage from no load to full change in voltage from no load to full load is known as voltage regulation मैं बोलू कि आपके पास क्या है no load से full load के दोरान पुल्टता का परीवर्तन पुल्टता नियामन कहलाता है अब इसे जनरल बात करते हैं व्यापक बात करते हैं आरता है कि मालो हम कहीं बार लोगों से विवहार में आते हैं संपर्क में आते हैं लोग बड़े अच्छे होते हैं आप थोड़ा सा प्रेशर अप्लाई करो इस भी सिस्टम में वो दो लोग हैं उन लोगे विवहार में परिवर्तन हो जाएगा अब lekker अब आपके पास बताओ यह परिवर्तन बहुत बड़ा होना थोड़ा होना चאני ने ज्ञानी नहीं होगा है उन्हां जज्यादा परिवर्तन बहुत खराब होता है वो जो बताओ voltage regulation जो है अभी आप सो चलो एक बाइक लेकर आते हैं एक बाइक पर आप बैठते हो गुमाते हो बढ़ाएदा और बहुत बढ़ी है स्पीड का regulation यह आपके गाड़ी की स्पीड का regulation है अभी आप देखना सिंपल यहां आपने क्या किया टर्मिनल पर ना पर वोल्टेज सपोस्पोस मान लो वोल्टेज यहां आपको 230 मिल रहे हैं आपने एक तार खीचा और नीचे ओफिस के कोने पर आके गुरुजी लिया है मै सप्लाई उपर के पॉइंट से लाया हूं बागी तो कोई पॉइंट में सप्लाई नहीं थी यहां से ले लो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अपने यहां से चीज को चला लेंगे आप लाओ टर्मिनल वोल्टेज ना पो अब बताओ कितने आने चीए वहां पर 230 नापके गए हो यहां पर और वहां पर 230 नहीं आ रहे हैं वहां पर आपके 220 यहां बताओ 10 वोल्ट कहा गए तो गुरुजी रेगुलेशन में है यहां गए रेगुलेशन पर लाइन खीच के लेके गए हो ना इस लाइन ने डॉप करवा दी हो तो आपके दो आपके 220 मिलेंगे तो या पर पर गए पर गए को नहीं बताओ रेगुलेशन को अगर व्यापक कि ईड़ाये जाती है अरो इस नाम से बढ़ाया जाती है ट्रांस्वार्मर का वल्टेज रेगुलेशन अगर दीखा जाए तो रेगुलेशन आपको अपसले है यह ए प्रत्या वर्त का यह देखो मोंटर एक तो में विना रोड़ चला रहा हूं और उसका आर्पियम रेटिंग क्या रहा है एक उस मश्षीन को मैं रेटेड पर डाल रहा हूं जो मैं उसको कम उसकी निर्देशी का पटी पर मेंशन करूंगा वो लिख रहा हूं और फिर उसके बाद वो जो आ रहा है वो क्या रहा है कई बार क्या होता है आप लोकल कंपनी की जाते हो तो पूस्ते वैसा किसी पर चलती है अब आप समझना एक आपके दो पूल की मसीन उसने डिजाइन करिए कि ष्की आपके संख्राशिस पीड्डश कितनी है यह वो शुं का मतलब हिय। सब्सक्रा पूलेंगे वह स्वाहलें इल्गिन इसकोkachें तो दॉन्स नहीं सुना रहे है उसको चार का निसुना रहे हे हैं उना हना दो है濟ार पुल ले रहा है उसकी वह कारेंटी तो यह समझ लो बदलब आप विश्वास नहीं कर सकते उस लेवल पर अभी आप देखना यहाँ पर ती चार पोल की मशीन ने को ली चार पोल की मशीन का सिंक्रोन से स्पीड पर आता है तो आपके पास 1460 पर अभी आप देखना यह मशीन कहां गुमेगी यह मशीन गुमेगी 2880 पर यह मशीन घुमेगी आपके पास कितना 2910 RPM पर यह स्पीड आईगी तो उसकी नॉर्मल आने चाहिए आपके जो लिप है आपके ठीक ठाक परमिसिब लिमिट में है तो अगर स्लिप और ज्यादा बिगड़ा अगरा तो आपके स्पीड आपके और डाउन हो जाएगी लेकिन जो आपके बड़िया कम्पनियां जोती न वो कम्पनियां ऐसी बात करती नहीं है वो क्या गोलती ए नहीं हमारी मशीन इस पर नहीं कहारा हमारा fan जो है वो भई साब आपके पास गूमेगा 1200 rpm हमारी machine कहां गूमेगी 2880 पर नहीं गूमेगी भई साब हमारी machine जो आपको performance देगी तो आपके 2700 से 2800 rpm पर performance देगी पर चलती भी ऐसी है वो फर्राटा नहीं चलती लेकिन ध्यान रहना उनकी age बढ़िया होती है और कंसरेफ्शन भी ध्यान में रखा जाता है पकी बात है आपकी जेब का भी खयाल रखते हैं तो इसस्टार्टिंग में आपकी जेब regulation यहां पर भी दिखना तो यह फर्क नजर आ रहा है ना इसे हम क्याते हैं इस जगे मिल और चाहिए रहा है तो आपके पास क्या होता है उदर की तरफ से रीसीविंग आड़ पर वोल्टेज में हमेशा फर्क आएगा जो फर्क आएगा उसे transmission का क्या कहेंगे उसे प्रांस्मिशन लाइन का और यह कि एक तो मिलेग आपको इसे एक के पास एक आपके पास मशीनों में मिलेगा लेकिन यहां वुल्टेज के रेस्पेक्ट में मिलेगा यहाँ इस पीड के रस्पेक्ट में मिलेगा और इसे कहते हैं atid regulation अफ आपके इंडक्शन मोट कि आपके पास simple speed regulation हिंदी में कहते हैं गती नियामन क्या बुलेंगे इसको गती नियामन चलो यह तो बाते है आपके हो दिमाग में आपके किसले निया हो गायार इंसब अहां हम क्या पढ़ने वादे है कॉलेज में आपने कम पढ़ाई कि वरून के जो पास आओटो कि बच्चे निगते न किस तरहिके से कॉलेज्यों में से पास ओकर पढ़े हो वह सब पता है हम जो मालता होना stacks my पढ़ता होगा तो मैं मैं मानके चलता हो किया नहीं पढ़ा of that पर बात में अधर के लिए तक कि आपको चीज़ ऐसा निहीं लगे कि एकदम से चीज़े उठोक बात को अभी कोई भी नई सिनेमा का गाना आता है आप पटाफ़ याद कर लेते हो ना आपने पैदा उसको क्यों याद कर लेते हो आप याद करते हो आपकी दिमाग गोर से में लेक्टर को एप्रिशेट किया और आपके पास क्या है गोर से सुना करो ताकि तो चीज याद सूचना है और यह पही बहुत इंपोर्टेंट है और आपको यह याद करके दिमाग से बाते करते हो कि नि करते हो करते हो अपने दिमाग से बाते करते हो हाँ पबलिक में नहीं करना है अकेले में करना है पबलिक में लोग पागल समझते हैं पागल है किस पर बढ़ाता रहता है आपको अकेले में करना है और आपके दिमाग से फ्रेंड्शिप करके आपने पढ़ा भुलाया आपने पढ़ा और बुलाया ऐसे जब दता यह हैं चलो जो हम क्या कहते हैं सबसे बिले हम transformer के respect में पढ़ते हैं इसको तो आप देखो voltage regulation क्या होता है no load से full load के दोरान फुल्टता का परिवर्तन आपके voltage नियाम कोई नाम नहीं लूँगा बाद में नाम लेके बाते करूँ अभी आप देखो no load से no load फुल्ड के दोरान फुल्टता का परिवर्तन फुल्टता का परिवर्तन नियामन के दोरान वील्टता नियामन और इंग्लेस में कहाते है व३र्टेज रगूलेशन वॉल्टेज रगूलेशन कहलाताँ नो लूड से फुल लूड के दोरान आपके वॉल्टता का परिवर्तन वॉल्टेज रगूलेशन कहलाता है वोल्टता नियामन कहलाता है यह पहला पुइंट आपको क्लियर हुआ है लेकिन अभी तक दिवाइस का नाम नहीं लिया है सिंपल में वोल्टेज के बारे में बात करता हूं कि चेंज इन वोल्टेज के फ्रॉम नो लोड तू फुल लोड जो है क्या कहलाएगा वोल्टेज इसको लेकर बच्चे जो अकसर डाउट पूस्ता है वो पूस्ता है तुझ यार मेरे एक बास समझे क्या कभी तो यह नो लोड का भाग देता है ना कैसे याद करूं कि आपके पास क्या नो लोड वाला सही है या फुल लोड वाला सही है ना कि डाउट कितने बच्चों के लिए और दिंदा अ कि तुट ओ कि दिमाग में नो लोड वाग लगाना यह का फुल लोड वालना है इस बात का हवा नहीं चलता ह५ो गोड़ दिदा यह राग ہے लांत है है को 3-2 इस पता इसको लेकर किसे निकला इन्होंने यार मैं तो सब्सक्राइब निगलेगा मैंने उसे डाल दिया अभी यह उनलाइन वाले बच्चे कुछ बोल रहें क्या कि नी कुछ नहीं बोल रहें यार अभी फिलाल तो शान्ती बैठे वें एक मेरी बास सुुनो मैं व्यापारी हुँँ व्यापार करने के लिए के लिए महत्यपूर्ण क्या है जो मेरे पास है कि अब्से अब हुव और वह चीज खरीद दी संगा इसAud जो आपने दिया तोनों के लिए एक ही व्यापार में फरक हो गया ना आप आप देखो उसी वस्तु पर आपने पहले किसी पडोसी से पूछा कि वह वस्तु आपको कित्ते में पड़ी पर आपके दिमाग में उस पडोसी का भाव यहाद है तो आप जो कंपारिजन करते हो उस भाव के आधार करते हो ना जाया यार वह भाईसाब कित्ते के लाए थे तो कहा बंदे रहा है तो अब है दूकानदार अलग सापक्ष में निकाल रहा है आपका अलग सापक्ष है तो आप बताओ सेंडिंग एंड और रिसीविंग एंड दोनों का अलग-अलग हिसाब किताब है, फर किस बात पर पड़ता है कि कौन कैलकुलेट कर रहा है, किस हिसाब से कैलकुलेट, तो वुल्टिता नियामन को हम दो प्रकार से वरगी करत कर सकते हैं, एक होता है वुल्टेज अब वुल्टेज रेगुलेशन डाउन, वुल्टिक यू उतार लिया आपने, वुल्टेज रेगुलेशन को दो प्रकार से वरगी करत strips की या सकता है, तो second point हम बात करते हैं। उल्टिता नियामन को दो प्रकार से वरगी करत और वरगी करत किया जा सकता है क्या जा सकता है पहला आपके पास क्या होगा पहला आपके पास होगा वोल्टेज रेगुलेशन अप और दूसरा होगा वोल्टेज रेगुलेशन अप और दूसरा आपके पास क्या होगा व्ल्टेज रगुलेशन डाउन होगा, और दूसरा आपके पास क्या होगा, व्ल्टेज रगुलेशन डाउन होगा, तो चलो व्ल्टेज रगुलेशन, अभी ध्यान रखना, मैंने किसी भी डिवाइस का नाम नहीं लिया है, मैं केवल और केवल व्ल्टेज रगुलेशन पर बाते करूंगा अभी मैं आपसे बाते करूंगा अकोर्णिटू डिवाइस के साफ से बात करें तो आपको बता लग गया क्या होती है पहला होता है अप और दूसरा होता है वल्टेज अपक्यों अपक्योंगी अब देखो अपन एक अपके पास क्या है वी नो लोड या फिर इसे मिलता यहां कहीं किताबह आपके पास क्या है इसको यह देती है आपके पास V no load और इसे हम कहते हैं इसको load voltage यह होगा no load voltage कि हमने माल लिया no load voltage इसके बाद आता है VFL इसको full load या फिर आपको क्या मिलता है V या फिर क्या मिलता है V आचा वी node जो होगा vno load पर voltage होगी और V आपके पास जो होगा तंडर्लि कोई विशेश परस्तेति या नहीं वो load पर आपको voltage का value जो है वो अच्छा मिलेगा आफिर पर voltage का value drop मिलेगा द्यान अगना आऑ आपके पास सामान्य प्रिस्थिती यहां पर अगा? यह होगा हम यह की आपके पास नए से कहेंगे full load वोल्ट। नोलोड व्ल्टेज और full load व्ल्टेज यह आपके पास हमने मालता है अब याँ बताओ नो लोड वुल्टेज जो है उसका वैल्यू अगर हम बात करें जिनरली तो ज्यादा मिलने वाला है फुल लोड पर जो वुल्टेज मिलेगा वो रेस्पेक्टिविटी हमें थोड़ा कम मिलने वाला है यही हम साय करना वाले हैं इसको हम क्या बोलेंगे रेगुलेश्ट पारो अब बोल रहा है वी लोड माइनस वी लोड डिवाइड़ बाई वी फुल लोड अब की बच्चे क्या कर रहे हैं या अरे एप वाले विद्ध्यारती है है करन यहां तक अगे बाते करें चलो अभी उतार लिया होगा आप लोगों ने अब देखना यहां पर मैं आपको दो फॉर्मला दे रहा हूं अपके डाउन का फॉर्मला दे रहा हूं आप देखना यहां पर हम बात करते हैं पर्सेंटेज क्या आपके पास क्या होगा पर्सेंटेज बॉल्टेज रेगुलेशन अप पर्सेंटेज बॉल्टेज रेगुलेशन अप अब देना पर्सेंटेज बॉल्टेज रेगुलेशन क्या होगा पी ओ लोड माइनस वी फुल डिवाइड़ भई वी फुल लोड और इसको हम क्या बोलेंगे आपके वल्टेज रिगुलेशन अप अपके पास क्या है अप था ना फुल लोड के रेस्पेक्ट क्या है यह वल्टेज रिगुलेशन क्या हो जाएगी अप और देखो एक फॉर्मला और लिख रहा हूं मैं आपके लिए यहीं पर यहां में बात कर रहा हूं कि परसेंटेज परसेंटेज वुल्टेज रिगुलेशन डाउन और यह आपके पास क्या हो जाएगा पी नो लोड माइनस इन गुल डिवाइड़ बाई पी ओ लोड और यह हमारा क्या हो जाएगा इंटु सो परसेंटेज में रिप्रेजेंट कर रहा हूं तो आपके पास क्या हो जाएगा वुल्टेज रिगुलेशन डाउन हो जाएगा 我amam को आपको पूर और आपके पास क्यों जाए गालेट किया जाता है और वर्टेज रगुलीशन डाउन जो है वह विद रे खालों किया जाता है अच्छा यही ए् refuse इसे भी लिखा जा सकता है वह है और कि यहां देखो यह आपके पास क्या है यह आपके पास्य देखने हो है यह सकता है आपको यह चीजे देखने को मिल जाए वहाँ पर हो सकता है जो मैंने इधर लिखती हूँ यह वो देख जो भी मिल जाए वो आप देख ले ना फार्मले आपको याद होने चाहिए अब देना बुल्टेज जगलेशन का मान क्या होना ची कम होना ची क्या होना चाहिए तो हम क्या बोलेंगे यहां पर आपके पास क्या है लिखेंगे बुल्टता नियामन का मान क्या होना चाहिए क्या होना चाहिए वोल्टेज जगलेशन पैली जो है आपके कम होनी चाहिए तो यह कम के निच्छी अंडरलाइन मार दिया मैंने आपके पास क्या होना चाहिए चलो अब देखना एक आपके पास है अप और एक आपके पास है डाउन आप देखना मैं इस जगे से बात कर रहा हूं मैं आप पर हूं और एक व्यक्ति जो है वो डाउन पर है तो आप मुझे बताओ डाउन वाला किसको रेस्पेक्ट्ट वानेगा इससी बात है डाउन डाउन वोल्टेज को मानेगा ना मतलब कर रहा है मैं रेसिव डाउन पर अधर में मैं क्या करूंगा मेरी डाउन पर जो मेरे पास आया है फ़ूल लोड वाला माना उसको आपके पास आधार मानकर इसको कैलकुलेट खरें कि एक ही घठना है अभी आपके पास आखले होगे स्वात्मत मान और स्विel Spaन की आने वाला है और हमें से लेकर यहां तक का डिफ्रेंस पो यह अने वाला एफ जुटा के ठाइभ जो डाउन पर था वो आपके नोन के रहे इस बात का ध्यान रखना विशेश रूप से अभी देखना ट्रांसफॉर्मर के लिए जो आप वोल्टेज जगुलेशन की बात करते हैं तो यहां पर हम बात करते हैं ट्रांसफॉर्मर वोल्टता नियामन कि यहां तक चीज़े क्लियर है ऑनलाइन वाले बच्चे जवाब दो कि इतने बच्चे बैठे हुए पूजा फिचे अनुराख महेंद्र और भी आपके पास जो है कि अभी हम बात करते हैं ट्रांसफॉर्मर ट्रांसफॉर्मर वोल्टेज रिगुलेशन ट्रांसफॉर्मर पर्सेंटेज वोल्टेज रिगुलेशन में आप जनरली जो फर्मला यूज करते हो वी वी दो लॉड वाइनस फीडुर्ट ऑके पास क्या है फीं सो लोड्ट इंटू अपके सो अच्डिभ आप जब अल्टर परिआप देखना अब करेंदीर पर्सेंटेज बोल्टेज रिगुलेशन को स słuट बाइट इत्माल किया जाता है न वी ओ लोड दिवैडिड बई की फुल लोड इंटू फुल लोड इंटू आपके पास क्या है सो अच्छा रिट्टेड इंड पर जब आप जोड रहे हो पशीन को लोड पर जोड रहे हो उस वक्त वोल्टेज क्या आए वो उनके लिए माइने रखते हैं अभी आप देहना ट्रांस्फॉर्मर के लिए हम आपके पास नो लोड तो यहां कॉनसी कंस्टिडर कर रहे है हम आपके पास क्या है अपर हम क्या कर रहे हैं अप आजा ट्रांस्मिशन नाइन के लिए जह वूल्टेज यगुलेशन की पार था थी है तो ट्रांस्मिशन के लिए भी हम क्या आउन न जाना उस अइंड पर गालो दोनों फॉर्मूला झाल आगे बाते करें यह आपके पास क्या है दोनों फॉर्मला मैंने यहां पर लिखा दिया गुल्टता नियामन क्लियर हो गया होगा गुल्टता नियामन के बाद आपको अगला पॉइंट जो पढ़ना है वह है गती नियामन आप हैटे की लगाओ गती नियामन पीड रेगुलेशन सब्सक्राइब आपको गती नियामन को हम क्या बलेंगे इड्रेगुलेशन इड्रेगुलेशन रेगुलेशन मक्या गह सकते हैं कि इंडक्षण कर रोटर का नो लोड से फुल लोड के दोरान जो गती परिवर्थन है क्या गती में आपके पास क्या है जो डिके है वो डिके basically speed regulation कहलाता है नो लोड पे मशीन तेज़ चलेगी शीन पर load डालते से machine speed down होगा की नहीं होगा का मतलब स्पीड आपके पास खुएगी जो यह आपके डिके आएगा ना कि डिके हमारे लिए क्या है एक तरीके का स्पीड रेगुलेशन हम क्या कह सकते हैं कि इंडक्शन मोटर प्रिरण मोटर के रोटर का नो लोड से फुल लोड के दोरान तो गती परिवर्तन है उसे हम क्या कहते हैं क्या करते हैं और इसे नो लोड स्पीड के रूप में चेक्ट करते हैं तो डाफिनिशन क्या लिखने वाला हूं आपके प्रेरण मोटर प्रेरण मोटर के हम कहेंगे आपके ड्रक्शन अच्छन मोटर की क्या कि अध्यू कि इंडक्शन की घति का अद्व लोड से फुल लोड की अधा करी वर्त अच्छन मोटर के दूटर की घति का ऐसे लिखते हैं कि रुटर एक रнов तर ज्यदा क्लियर रही रूटर कशन मोटर के प्रोटर की अधिर घति का तो लोड से कुल लोड के बीच कती परिवर्तन कती परिवर्तन कती नियामन कहलाता है कि नियामन कहलाता है तो वैसे तुम्हें कोशिश करता हूं सब को सई से लिखूं और बच्चे जवाब दो आरे ओफ लाइन वाले बच्चे दो लिख लेते हैं तो मुझे पता है और बच्चे बताओ या राइटिंग सुधारने की जुरूत है कि मेरे को अगर तो अपने में पाते चल रहे हैं अगर अगर परिवर्तन कती नियामन कहलाता है इसे इसे दो लोड कती की प्रतिशत्ता के रूप में व्यक्त किया जाता है इसे आपके नो लोड गती की प्रतिशत्ता के रूप में व्यक्त किया जाता है रिप्रेजेंट किया जाता है चलो अभी जो है हम और बाते करते हैं और इसका फॉर्ब्ला लिख लेते हैं नो लोड को मैं नोट से रिप्रेज़ रहा हूं आप समझ जाना एन नो लोड की बात चलो पर एक आपके पास क्या है एक आपके पास क्या एन डिवाइड़ बई एन नोट इंटू तो आपके इच्छा करेंगे नहीं साफ हम तो ऐसे नहीं लिखेंगे हमको तो नो लोड औ डिवाइड़ बई एन नो लोड इंटू आपके पास सुख आपकी इच्छा है ना अस टिक देना यार पता देना पता चले को फूर ना था बता देना महेंद्र मेना कर रेटिंग और स्पीड सही है मैं सुनते हुए लिखते हैं सर राइटिंग देखते ही नहीं बहुत बढ़िया बात है तो और नहीं तो क्या है मैं एक लिख चीज़ दो तिन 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 बार बोल रहा हूं आप बोल सुन लो गोर से कान लगा लो बसकेवल मुझे याद है जब मैं पढ़ता था ना तब बहुत समय की बात है फुल लेवल की बात है टैंथ स्टैंडर्ड में एक टीचर साइंस की फेकल्टी याई पढ़ाने के लिए बहुत तेज लिखाया करते हैं बहुत तेज हम तीन मित्र थे और हम लोग लिखते हैं पीछे रह जाते हैं आप सुचो उसक्त बच्चे थे एक मित्र ने तो लिखना ही छोड़ दिया तो ख साइंस में सब्जेक्ट होता है उस समय उस वर्ष तो पास नहीं हो पाया वाद हो गया होगा साल तो नहीं हो तो बोला मेरे साथ भी दिखकर थी कि यार ओ टीचर को मैं पकड़ी नहीं पाता था और टीचर भी थूड़ा कड़क से थे तो कुछ पूछो तो भाण ले ले थ अब है कि मैं सुनता और सुनकर आपके पास क्या लिखना चलू कर दिए इसके लावा एक काम और करता कि पकी बाते पर टीचर जो पढ़ाएंगे ना उस चीज को पहले पढ़ता तो क्या है मेरे कान नहीं बसते तो आप जाना है जब आप को चीज नहीं पढ़कर आते हो न तो आपको हस सुनता है सुनाई में आता है मैं सही बता रहा हुए वह कुछ और बोल रहा है और उसकी आवाज कभी भी आपके पास क्या गडबड नहीं नहीं रहोए पर जो बोलता है आप सही लिखते रहे तो कि हैर ये था मैं पढ़कर आया हूं यह होता है इसी के बारे में बढ़ा रहे है लोग एक फिर क्या होता मैं पहले पढ़कर आता एक काम तो यह करता और फिर वहां पर क्या होता कि गोर से सुनता अगर वो कुछ समझा रही है तो उसकी definition को मैं बनाने की कोशिश करता कि क्या बनेगी इसकी definition और फिर एक ध्यान उसके आवाज पर, एक ध्यान मेरे लिखने पर, अब लिखते समय मेरा पूरा ध्यान उदर है, अगर उसने बाते करनी चालू कर दी इदर उदर की, तो भले मेरा ध्यान थोड़ा सा हटेगा उसके उपर, लेकिन जैसे उसने content पर आया, उखट उसके उपर दिमाग मेरे दोस्त का बदला ले रहा था, दोस्त का बदला ले रहा था, मैंने ले लिया, उस समय महाबारत देख के जाते थे, तो महाबारत का भाव, अब धनुच बावन तो है नहीं, बस ये fancy हराना है, ऐसे करते, तो ये आगे जलके बहुत काव है, इस स्पीड भी enhanced हो और फिर अच्छा teacher होगा, उसकी speed बहुत तगड़ी होगा, तो बता है, मुझे बहुत सारा पढ़ाना है, पिर क्या होता कि वो speed आप maintain कर गए, अब सुनके लिख रहे हो, तो बहुत अच्छा है, विजे, इस से best तो कुछ होई नहीं सकता, आपके पास क्या होगा, speed regulation होगया, speed का मा आईए, वही full load पर आए, अगर company बोल रहे है कि bike पर दो लोग बिठा कर आप गड़ी चलाओ, तो company full load speed और दो लोगों को बिठाने के बाद गड़ी की परक ज्यादा नहीं आना च्छी लग, परक समाह नहीं आने, तो बढ़िया चीज, इसका मान कम से कम होना चाहिए, कमान कम के कम राप्त होना चाहिए, होना चाहिए, यह आपके पास क्या हो गया, speed regulation हो गया, अभी देख़े, speed regulation complete है, यहां तक, फिर, I hope, आज की क्लास आपको सम्माह नहीं होगी, अगर आप इस क्लास में अभी तक बने होगे हैं, अगर यह क्लास आपको अच्छी लग रहे हैं, तो दिल की बात, like के जरीए हम तक को, और comment box में एक प्यारा सा comment भी drop कीजिए, आपका एक single comment मुझे बहुत motivate करेगा, में करेंगे, तब तक आप लोग भी अपना ख्याल रखिए, पढ़िए और याद जुरू, thank you so much, say hi, say hi, say hi.